नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत के लिए एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी आ रही है। दरअसल यह खुशखबरी भारत की बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट से रिलेटेड है। भारत इस महीने के अंत तक जापान से छः बुलेट ट्रेन परचेस करने वाला है, जो कि ई फाइव सीरीज की होंगी। इसका नाम है शिनकानसेन। आपको बता दें कि भारत में बुलेट ट्रेन जो कि 2022 में चल जानी चाहिए थी, बस राज, कुछ राजनीतिक कारणों की वजह से यह प्रोजेक्ट अधर में लटक गया था। अब इस काम में फिर से तेज़ी आ चुकी है और अब भारत 2026 तक यह अनुमान लगाकर चल रहा है कि भारत में पहली बुलेट ट्रेन दौड़ जाएगी। भारत में पहली बुलेट ट्रेन जो बन रही है यह मुंबई से लेकर के अहमदाबाद तक के लिए चलने वाली है। इसका जो काम चल रहा है वो अभी लगभग 40 परसेंट पूरा हो गया हो चुका है, जिसमें कि गुजरात के पोर्शन के अगर देखें तो लगभग 48 प्रतिशत काम हो चुका है और जो महाराष्ट्र की तरफ से अगर देखें तो लगभग वो 22 प्रतिशत काम हो चुका है। इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट 1.25 लाख करोड़ रुपए होगी, जिसमें कि मेजर पोर्शन लोन के रूप में आएगा। इसमें करीब अट्ठासी हज़ार करोड़ रुपए लोन जापान से मिलेगा, जिसकी ब्याज दर होगी 0.1 परसेंट। 0.1 परसेंट बहुत ही कम ब्याज दर होती है। या जापान एक तरह से भारत के साथ दोस्ती निभा रहा है। यह लोन जो भारत को चुकाना है उसके लिए 50 से 60 साल का समय है और इसकी जो पहली किस्त शुरू होगी वो अभी से 15 साल के बाद स्टार्ट होगी, जो भारत के लिए बहुत ही मददगार साबित होगी। इस प्रोजेक्ट का रूट 508 किलोमीटर का होगा, जिसमें 12 स्टेशन आएंगे, जिसमें करीब 250 किलोमीटर का पियर लगाया जा चुका है और करीब 100 किलोमीटर में वायडक्ट बिछाया जा चुका है। वायडक्ट दरअसल वो चीज़ है जिसके ऊपर ट्रेन दौड़ेगी और यह जो भी प्रोजेक्ट होगा यह पिलर पे चलेगी। गुजरात के हिस्से में करीब 20 ब्रिज आने वाले हैं, जिसमें से करीब सात ब्रिज ब्रिजों का काम कंप्लीट कर लिया गया है। यह ट्रेन दो तरीके से अपनी सर्विसेज देगी। पहली जो सर्विस होगी नॉन स्टॉप सर्विस होगी, जो एक स्टेशन से स्टार्ट होकर दूसरे स्टेशन पे ख़त्म हो जाएगी और इसमें जो समय लगेगा वो करीब दो घंटे का लगेगा। और जो दूसरी सर्विस देगी वो कुछ स्टेशनों पे रुक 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 कर देगी। कुछ स्टेशन जो अब जो अभी बारह स्टेशन उनमें से कुछ स्टेशनों में ये रुकेगी और इसका जो समय होगा यह करीब दो घंटे पैंतालीस मिनट में पूरा हो जाएगा। 508 किलोमीटर अगर दो दो घंटे पैंतालीस मिनट में भी अगर पूरा होता है तब भी बहुत ही फास्ट है। बताया जा रहा है कि ये जो बुलेट ट्रेन होगी इसकी जो एवरेज स्पीड होगी वो करीब ढाई सौ किलोमीटर के आसपास होगी शुरुआती दौर पे, और इसकी जो हाई स्पीड होगी वो करीब 320 किलोमीटर से लेकर के 350 किलोमीटर के आसपास होगी। इस प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि इसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी किया जाएगा। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होने से भारत के लिए यह बेनिफिट रहेगा कि भारत भविष्य में और अपनी खुद की बुलेट ट्रेन बना लेगा। हो सकता है कि आपको आगे देखने में ये भी मिले कि मेड इन इंडिया की बुलेट ट्रेन।
शुरुआती दौर में इसका मेंटेनेंस का काम जापान खुद देखेगा और भारत के लोगों को ट्रेनिंग देगा इसकी। यह प्रोजेक्ट भारत के लिए जितना ही महत्वपूर्ण है, उससे कहीं ज़्यादा ये जापान के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि अब जापान को भी ये प्रूव करना है कि इसकी ये जो बुलेट ट्रेन है ई फाइव सीरीज़ की शिनकानसेन, जिसको जापान पहले अमेरिका को बेचने वाला था, बट अमेरिका ने इसको लेने से मना कर दिया था। फिर उसने इसके बाद ताइवान को इसे बेचा, जहां ये अभी सफलतापूर्वक चल रही है और ताइवान इसे यूज कर रहा है। ताइवान के बाद भारत दूसरा देश ऐसा होगा जो इस ट्रेन को यूज करेगा। हालांकि ये बहुत ही अच्छी ट्रेन, यह प्रोजेक्ट भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और यह मील का पत्थर साबित होने वाला है। इससे इकोनॉमिक गतिविधि जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि यह स्टार्ट जो होने वाला है मुंबई से होगा और अहमदाबाद में आके कंप्लीट होगा। इसके बीच में अगर देखें तो बहुत से महत्वपूर्ण स्टेशन आएंगे, जैसे कि सूरत है, वडोदरा है, जो अपने आप में बिजनेस के लिए जाने जाते हैं। यहाँ से जो बिजनेस की गतिविधि जो बढ़ेगी उससे बहुत ही ज़्यादा बिजनेस बढ़ेगा और इकोनॉमिक जो गतिविधि है बहुत बढ़ेगी, लोगों को बहुत ही अच्छा यहाँ पर रोजगार मिलेगा, रोजगार के नौ नए अवसर खुलेंगे। अभी लोकसभा चुनाव आने वाले हैं और इसके कंप्लीट होते ही उम्मीद है कि इसके काम में और ज़्यादा तेज़ी आ जाएगी, जिसकी कारण यह 2026 के जून जुलाई के मंथ तक अपना काम पूरा करके अपनी ऑपरेशनल रूप में पूरी तरह से आ जाएगी और यह ट्रेन चलने लगेगी। दोस्तों, अब इससे जुड़ी हुई खबरें लगातार आती रहेंगी और मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आता रहूँगा। धन्यवाद।